Good morning students. Welcome to Radisson Roots Online Classes by Radisson Thai School, Jeevar. I am Tukur Manal, Class Teacher of UKGB Class. I will explain today's worksheet. Today I will teach you English, Maths, Hindi and EBS. Okay? First subject is English. English में आपको क्या करना है? Write A to F लिखना है. बट इससे भी पहले आप क्या करेंगे? First date लिखेंगे. Today's date is 11th April 2020. Okay? 11th month 4 means April. Okay? And right side, write CW. मन्दलब class work. जैसे यह क्या है? A, B, C, D, E, F. यह आपको full page में लिखोगे. तो मैं दिखाते हूँ कैसे लिखना है? Like, A, B, C, D, E, F. यह आपका revision work है. यह full page में कर ला है. Okay? The next. अब F तब हम लोग सीख लिए. Then next letter is G. Capital cursive G and capital small G. Okay? G for grades and G for girls. G कैसे लिखते हैं? मैं अभी आपको दिखाती हूँ. 1, 2, 3. 3rd line से start करेंगे. फिर 1st line में जाके. फिर 2nd line में जाके. फिर नीचे आना है. Then. Okay? And small G. कि मुझे follow करेंगे. मैं कैसे लिख रहे हूँ. Okay? दिखाई दे रहा है ना? Next. Okay? Clear? But, बिल्कुल pencil नहीं उठाना है. देखो मैं बिल्कुल pen नहीं उठा रहे. Okay? अब मैं का जैसे लिखना है. Okay? G हो गया. और और एक लेटर सिखेंगे. H. H for heart. And H for hen. Okay? H कैसे लिखते हैं? मैं दिखाती हूँ. देखें. First and second. तो second line में start करेंगे. First of all, okay, okay, okay. First of all, right date and CW. Today's date is 11th April 2020. And here CW. Okay? H लिखना start कर दिए हूँ है. Second line से start करेंगे. फिर first line में जाके थोड़ा सा line. Okay? Then, H, capital H. And small edge. Small edge हमेशा third line से start होता है. Okay? दर से जाके first line को touch करके. फिर थोड़ा सा second line से. ऐसे बनाना है आपको. Easy है न? चले में में को follow करिए. Age. Age for heart. Age for hand. Okay? Clear. ये भी आपको one page लिखना है. Full page लिखना है. Next. अते हैं हम लोग हिंदी में. Okay? खाली स्थान बढ़िए. ये आपका मम्मी को बोलोगे ये लिखने के लिए. ठीक है? और ये work job करेंगे. उससे पहले क्या लिखना है आपको? Date. 11th April 2020. And CW. Okay? उसके बाद देखिए. इधर देखिए. मैंने का लिखा है. उसके बाद मैंने छोड़ दिया. गा लिखा है. उसके बाद गा लिखा है. उसके बाद मैंने छोड़ दिया. तो ये आपको feel करना है. का खा गा आणा. ये आपको आता है ना? तो को के बाद क्या आएगा ख, ओके, देन ग, घ, और इधर क्या आता है अंगा, यह आपको पूरा पेज लिखना है, clear, ओके, दर नेक्स्ट, आते हैं हम लोग मैस में, First of all, you write date and CW, 11 April 2020, okay, write 1, 250, forward counting, तो forward counting जब लिखते हैं, क्या लिखते हैं, one, one से start करते हैं, बहुत सारा बच्चे, आपने क्या करते हो, 10 से लिखते हो, बद हमेशा writing, one से जब start होता है, वो once से start होता है, जब one जो लिखेंगे, O के नीचे लिखेंगे, ठीक है, O means once, start करेंगे, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, ten के बाद क्या आएगा, one, one, eleven, one, two, twelve, one, three, thirteen, one, four, fourteen, one, five, fifteen, one, six, sixteen, one, seven, seventeen, one, eight, eighteen, one, nine, nineteen, two, zero, twenty, यह आपको 50 तक लिखना है, ओके, next, यह देखिए, put the correct symbol, greater, less, equal, आपको पता है, greater, less, and equal, किसको बोलते है, मैं दिखाती हूँ आपको, यह देखिए, यह greater का sign है, यह less, and यह equal, जैसे, मेरे पास eleven topics है, और आपके पास two है, तो किसके पास जयादा है, जिसके पास जयादा है, उसी तरह मुह खुला रहेगा, देखिए, इसका, क्रोकोड़ाल का मुह खुला रहते है, तो इधर मुह खुला रहते है, तो इसको क्या बोलता है, eleven is greater than two, okay, next, मेरे पास अपके पास there Yeah are as a teenager about aफके पास टमवीज है तो किसके पास ज्यादा है आपके पास ज्याधा है और य के बोला ता जिधा ज्याधा है उसके तारफ मों खुला रहते हैë तो इदर मों खुला रहेगा तो इसको क्या को बोलेंगे हम लुग Teemi less than 10 okay next आते हैं मेरे पास आप 4 टॉपीज है and आपके बास भी 4 टॉपीज है दोनों का सेम सेम है तो क्या लिखेंगे equal to इस टाइम हम लोग क्या बोलेंगे both are equal ये sign को हम लोग equal बोलते हैं clear तो इधर देखिए 8 and 6 which number is big 8 is big इसलिए मैंने मुँ देखिए खुला रखा है इधर देखिए 4 and 5 which number is big क्योंकि मेरे पास 4 टॉपीज है और आपके पास 5 टॉपीज है तो इधर ये जादा है तो आपके पास जादा है 1 तो इधर इसलिए मुँ खुला रहेगा और दिखाओ मैं आपको 1, 3, 13 1, 3, 13 वो तर इकुवल इधर इकुवल साइन देंगे ओके क्लियर नेक्स्ट आते हैं हम लोग EBS में EBS में आपको क्या करना है कुछ लिखना नहीं है आपको सेब ओरल बोलना है तो यह क्लास्वाक क्लास्वाक एंड देट बिलकुली नहीं लिखना तो मैंने क्या लिखा है इधर Myself Myself means अपने बाड़े में जैसे My name is टुकुन तो आपका जो भी नाम है इधर फार्स सेंटेंस देखिए Number 1 My name is अपना नाम बोलना है Only बोलोगे Okay Then I am a boy या girl आप boy हो तो boy बोलोगे नहीं तो girl है तो girl बोलेंगे Next My father's name is Mr. पापा का नाम बोलोगे आपका Mr. पापा का नाम से पहले Mr. आता है यह आपको पता है Next My mother's name is Mrs. ममी का नाम से पहले Mrs. Next I am 5 years old आप कितना एच का है वो बोलना है But यह पूरा Oral करना है आपको बोलना है बोल बोल के सिखेंगे मैं जब वीडियो कॉल में आपको देखूंगे मैं पूछूंगी Okay Myself Bye